शुबं करोती मंगलम प्रभू शिराम के क्रिपा आप सभी पर बनी रहे हैं मैं रूपाली श्रवास्ता आप सभी का हादिक स्वागत करती हूं अभी नंदन करती हूं तो चलिए जानते हैं क्या हो सकता है आपके साथ आपकी राशियों के अनुसा तो सबसे पहले हम चर्चा से बहुत जभाइशा ना करें आपको निराशा के स्थिती में वह लाज सकते हैं से लिचмы शर्चा करते हैं वरशब रासी के स्टार्स क्या कहते हैं में वरइशब राशीsprit में इस्थिती पहले से अच्छी है आपको लाब होगा बड़ा धन लाब हो सकता है अचानक बड़े धन लाब होने से आपके जीवन में बहुत सारी समस्याओं का समधन आपको होता हुआ मिलेगा कुछ ऐसा आपके साथ हो सकता है इस दिन आज के दिन यह पूरे सप्ता भर कि आपके जो ग्रहन छत्र हैं आपको तो महालक्ष में योग बना रहे हैं जो आपको बड़ी वृद्धी की ओर ले जा रहे हैं लेकिन आपके लिए आवशक्ता है कि आप कारे करते हैं क्योंकि आप कर्म करेंगे तभी आपको मेहनत का फल मिलेगा तो चली चर्चा करते हैं मितुन राशी के स्टार्स क्या कहते हैं तो मितुन राशी वालों के साथ आज के दिन काफी पॉजिटिव हो सकता आप अपने कैरियर में नए आयाम की तरफ आगे बढ़ेंगे चीजों को अच्छा करेंगे इस्तिती पहले से बहुत बेटर है मन भी आपका केंद्रित होगा और आपकी बहुत सारी समस्याओं का समधान आज आपको मिल सकता है तो चली चर्चा करते हैं करकराशी के स्टार्स क्या कहते हैं करकराशी वालों को पहले से बहुत जादा मांसिक संतुष्टी मिलेगी आप मन से काफी पॉजिटिव होंगे हमेशा अच्छा करें तभी कि आपका मन तो जानता है कि आपने क्या और किसके साथ सही किया यह गलत किया क्योंकि इंसान दुनिया से जूट बोल सकता है स्वयम से नहीं मेरा इशारा इस तरफ है कि कर्म अच्छे करें अन्य था आपको उसका फल भी भूगना पड़ेगा चली आपको फिर से याद दि इसी प्रे मित्रे से मुलाकात हो सकती है कोई ऐसा वेक्ति आज आपके जीवन में प्रवेश कर सकता है जिसके आगमन से आप अपनी चीजों को काफी हद तक पॉजिटिव कर लेंगे और आप अपनी समस्या से बाहर निकल लाएंगे तो कुल मिलाकर दिन अच्छा है अच् आपके विवाह के योग भी बनेंगे युवक योगति जिनका विवाह नहीं हो रहा था उनके लिए काफी पॉजिटिव साइन है आज आप अपना विवाह के लिए प्रयास करें आपको हो सकता है कि अपने जीवन साथी की आपकी तलाश आज के दिन खात्म हो जाए तो चल इसलिए वड़ा आप संघर्ष करते हैं उतनी बड़ी सफलता आपको मिलती है तो कई बार जब हमें झीवन ने परेशानीया सती है तो घबराएं क्योंकि जो बड़ा कारे करते हैं, उनको बड़ी परिशानियों का भी सामना करना पड़ता है, तो साल धानी रखें, चीजें आपके निकल जाएंगी, तो चलिए, अब हम चर्चा करते हैं, विरिश्चिक राशी के स्टार्स क्या कह रहे हैं, विरिश्चिक राशी वालों के जीवन में भी थोड़ी स से पॉजिटिव है, पर्सनल रिलेशन को आप ठीक करें, संतान पक्ष को लेकर आपको परिशानी हो सकती है, देख समझ कर चले, अन्यथा आपको नुकसान हो सकता है, तो चलिए आपको फिर से याद दिला दू, आप फिर से रुपाली श्रिवास्तों के साथ तरजान रहे और चीजों को आप पहले से अच्छा करना चाहते है, तो इस्तिती को पहले मन के हिसाब से कंट्रोल करें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, कि हम जो सोचते वो नहीं होता, जिससे हमारा मन हताश हो जाता है, तो इस इस्तिती से अपने आपको बाहर निकाले, अन्यथा आपको नुकसान हो सकता है, संतान पक्ष की तरफ सोच विकार चार कर चलने के आफशकता है, क्योंकि संतान ही जीवन की सबसे बड़ी पुंजी होती है, ये समझकल हर मातापिता को चलना चाहिए, और मकर राशी वालों को अपने संतान की तरफ ध्यान देने की बहुत ज़ादा आ कर पा रहे हैं, कही बार हमारा पास्ट हमारे जीवन पर इतना हावी होता है, कि हम अपने भानों को व्यक्त नहीं कर पाते हैं, लेकिन वेक्ति हमेशा हमारे दिल और दिमाग में रहता है, तो कुछ इसी प्रकार की स्तिती से कुम राशी वाले व्यक्ति भी सफर कर रgod essa ग भावनाओं को व्यक्त करें नहीं तो आप कस्ट मानसिक रूप से बढ़ता जाएगा और हो सकता है कि यह समस्या आपके स्वास्त को भी खराब कर दें तो चली चर्शा करते हैं मीन राशी के स्टार्स क्या कहते हैं मीन राशी वालों के लिए देना शूब है आपको सुब लापक से आपका मन प्रिसंद रहेगा और आपकी कोई ऐसी इक्षा जो बहुत दिन से अधूरी चल रही थी वो भी पूरी हो सकती अध्यात्मिक्ता की तरफ आपका रुजान तेजी से बढ़ेगा जीवन में आगे बढ़ें तभी आपको सफलता के रास्ते खुल कर मिलें तो आपने जाना कि क्या कहती हैं आपकी राशिया और क्या हो सकता है आपके साथ अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर करना बिलकुल भी ना भूलें एक बार फिर से याद दिला दूं आपको आप है रुपाली श्रुवास्तों के साथ और जान रहे है अपनी राशियों कहां सितारों के गती के अनुसार नमस्कार